नमस्कार आप जोई रहाशो जी 24 कल्लागन राउंड गुजरात साथे हूशू संजीवनी मारी साथे मारा सहयोगी नुपूर सउथी पहला वाद करिये समगर दिवस गैकालना दिवस नी जो वाद करवा मावे तो समगर दिवस ना ड्रामा बाध अंते अविश्वास प्रस्ताव रद थयोशे संसद मा बार कल्लागती वदूनी चर्चा बाध मोदी सरकारे विश्वास नो मत मेड़ विली थू कुल 451 मत पड़या हता जे माथी 325 मत सरकार ना समर्थर मा हता ज्यारे के 126 मत मा विपक्ष ने साथ मड़ियो समगर दिवस दर्म्यान राहूल गांधी थी लई तमाम विपक्ष पी एम मोदी ने भाजप सरकार पर आकरा प्रहार करिया सामे भाजपे पन विपक्ष ना वर्तो जवाब आपियो राहूल गांधी ए पी एम मोदी ने जादूनी जप्पी आपी तो पी एम मोदी जादूनी जप्पी नो जवाब आपता कहू के राहूल गांधी ने आसीट पर आपबानी जल्दी शे त्यारे आ समगर वातो वचे एक वात तो छे के भाजपनी संसद्नी अंदर तो जीत थाईशे परन्तु शू संसद्नी बहार जीत छे अने शू लोक्षभाने जूटनी पहला आ भाजपनू श्रक्ति प्रदशन जहतू सौथी मोटी वाद पीएम मोधी भाषण दर्मियान कहिऊ क्या विश्वास प्रस्ताव दर्मियान तमाम लोकों नों चेहरों खुली गयो त्यारे पीएम मोधी नू आ इशारों कोनी बाज़ू हतो शीव से ना के पची विपक्ष त्यावनार समय बताऊशे तो लोक सबामा राहूल गांधिये पोताना भाषण नी जोड़दार शरुआत करी यहने दर्येक मुद्दे पीएम मोधी पर प्रहार पड़ करया तेरे राहूल गांधिये जनावी होतो कि तमे मने गमेते कहो तहूं तमारा माटे पपू जिछू त्यारे पीएम मोधी जोड़दा जवाब आपता कटाक्स करे होतो आपके अंदर मेरे लिए गुसा है आपके लिए मैं पपू हूँ आपके लिए आपके लिए मैं अलग-अलग गाली दे सकते हो मगर मेरे अंदर आपके खिलाप मैं इतना सबी गुसा इतना सबी क्रोग इतनी सी भी नप्रह्त नहीं है कॉंग्रस हूँ और ये सब कॉंग्रेस हैं और कंउग्रेस ने और इस भावना ने इस देश को बनाया है इस बात को आप कभी मत भूलिए कि नो दिशी जॉट नो दिशी नॉट टैसे सरे अधिर भी जिनको यहां पहुंचने के उच्छा है उठो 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 कि यहां कोई उठा सकता है न बिठा सकता है सबासो करोड देश वासी बिठा सकता है मैंने प्रधान मंत्री के बारे में साफ साफ बोला है और प्रधान मंत्री अपनी आख मेरे आख में नहीं डाल सकते हैं क्यों प्रधान मंत्री अपनी आख में मेरी आख भी नहीं डाल सकते हैं मानिय अध्यक्त बहुत है सई हम कौन होते हैं जो आपकी आख में आख डाल सके तो गरीब मां का बेटा पिछडी जाती में पैदा हुआ गाओं से आया है आप तो नामजार है नामजार हम तो कामजार है आपकी आख में आख डालने की हम्मत हमारी नहीं है हम नहीं डाल सकते और इतिहाज गवा है अध्यक्त महोदय जी इतिहाज गवा है सुपास चंद्रबोज ने कभी आख में आख डालने की कोशिश की उनसे के साथ क्या किया गया जैप्रकान नारायन गवा है उन्होंने आख में आख डालने की कोशिश की उनसे साथ क्या किया गया चौदरी चनंसी उन्होंने आख में आख डालने की कोशिश की उनके साथ क्या किया सरदार बलब भाई पटेल ने आख में आख डालने की कोशिश की उनके साथ क्या किया गया चंद्रा सेखर जी ने आँख में आँख डालने की कोशिश की क्या किया गया अरे प्रणव मुखर जी ने आँख में आँख डालने की कोशिश की क्या किया गया अरे इतना ही नहीं हमारे छरत पबार जी ने आँख में आँख डालने की कोशिश की थी उनके साथ भी क्या किया गया था मैं सारा कच्चा चिठा खोड सकता यह आँख में आँख और इसलिए आँख में आँख डालने की कोशिश करने वालों को कैसे अपमानित किया जाता है कैसे उनको ठोकर मारके निखाला जाता है एक परिवार का इत्याज इस देश में जान नहीं है और हम तो कामदार है बला हम नामदार से आँख में आँख कैसे बाचाएं प्रदान मंत्री जी ने शाइना के राश्टपती के साथ गुजरात में नदी के किनारे जूला जूला था उसके बाद उसी समय चाइना के हजार सेनिक हिंदुस्तान की टेरिटरी के अंदर थे हमें एक गटना करमजरा याद रहना चाहिए जब सारा देश, सारा तंत्र, सारी सरकार एक जूट होकर के डूकराम के विशे को लेकर के प्रवृतिक शिल थी, अपनी अपनी जिम्मेवालिया समाल रही थी तब जब जब डूकराम की बाते करते हैं वो चीन के राज़िस के साथ बैठते हैं और बाद में कभी ना तो कभी हाँ जैसे फिल्मी अंदाज में चल रहा था, नाटे की डंग से चल रहा था कोई कहता था मिले, कोई कहता था नहीं मिले, फिर कहते थे मिले, फिर कहते थे नहीं मिले क्यों भाई ऐसा सस्पेंश क्यों, मैं समगता हूँ और कॉंग्रेस परवकितारे तो पहले साथ बना कर दिया था कि उनके उपादश चिनी राध्यूत को मिले ही नहीं है इस बीच एक प्रेस्फिक जपती भी आ गई और फिर कॉंग्रेस ने मानने के लिए मजबूर होना पड़ा हां मुलाकात तो हुई थी कहीं ना कहीं लिए इसी ना किसी हंदुस्तानी को मारा जा रहा है पीता जा रहा है कुच्छा जा रहा है दबाय जा रहा है प्रदान मंत्री एक शब नहीं कहते हैं कि अच्छा और श्रॉट करना चाहता हूं कि यह समझेवारी प्राटियों के साथ नहीं हुआ है दो जिम्मेवार सरकारों के बीच में हुआ है और पूरी पार दर्सिता के साथ हुआ है और मेरी पार्था भी है कि राष्टियों सुरक्षा के मुद्दे पर इतने सम्वेजन से मुद्दे पर ये बचकाना बयानों से बचा जाए ये मेरा आगरा है लोग सबमा आविश्वास प्रस्ताव पर पिये मुद्द ये भाषन आप्यूज मातियों ए राहुल गांधी ने जप्पी थी लए अने तमाम मुद्दे प्रहार करया अगर 2019 में कॉंग्रेस सबसे बड़ा दल बनती है तो मैं बनूंगा प्रधान मंत्री लेकिन दूसरों की धेर सारी ख्वाइशे उनका क्या होगा इस बारे में कन्फुजन है अध्यक्र महोद आएगी यह सरकार का फ्लोर पेस्ट नहीं है यह तो कॉंग्रेस क्या अपने तथाकती साथियों का फ्लोर पेस्ट है न मांजी न रहबर न मांजी न रहबर न हक में हवाएं न मांजी न रहबर न हक में हवाएं है कस्ती भी जर्जर यह कैसा सफर है धारा नईव पतंती यानि चातक मुखे मेगस से किम दोशणम यानि चातक पक्षी के मुँ में बारिस की बुंद सीधे नहीं गिरती तो इसमें बादल का क्या दोश जो देश के लिए मरमिटने के लिए निकंड पून मों एक दाज करते हैं लेकिन आप सर्जिकल स्त्राइब को जुम्ला स्त्राइब बोले आप सर्जीकल स्ट्राइट को चुम्ला स्ट्राइट दोले यह देश को भी महफल अहीं कऱा आपको गालिया देनी हो तो मोदी मौझूद है आप इस सारी गालिया सुने के लिए तयार हैं लेगन देश को जमान जो मр मितने के लिए निकले हैं उनको गालिया देना बनastी की सर्जिकल टाइक को जुम हैर उस प्रकार से सेणा ऑप्ढूर्णित करनेका काम निरांतर चलता है एक मोदी को हटाने के लिए जिसके साथ कभी देखने का समद नहीं मिलने का समद नहीं ऐसी धरियों को इखठा करने का प्रयास हो रहा हुआ अधिल हराम हुआ छुबे भी कि अभी तो चर्चा प्रारम हुई थी मतदान नहीं हुआ था जय पराजय का फैसला नहीं हुआ था फिर भी जिनको यहां पहुँचने के उच्छा है उठो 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 नहीं हाँ को उठा सकता है न बिठा सकता है सबासो करोड देशवासी बिठा सकता है हमने काले धन के खिलाब लड़ाई च्छेडी और यह लड़ाई रुकने वाली नहीं है और मैं गानता हूँ इसके कारा है कैसे कैसे लोगों को परिशानी हो रही है वो गाव अभी भी उनके भर नहीं रहे हैं यह तो आपके विहवार से मैं पता चलता है बेकिन इंडिया हो या जीएस्टी इन पर भी इनका विश्वास नहीं है भारत ने अपने साथ ही पूरी दुनिया की एकोनामिक ग्रोथ को मजबूती दी है बड़ी अर्थे विवस्ताओं में सबसे तेजगती से विक्षित होने वाली अर्थे विवस्ता भारत छटे नंबर की अर्थे विवस्ता है माताओं बेहनों के लिए उनके सम्मान के लिए आठ करोड सौचावाए बनाने का काम इस सरकार ने की पहले की सरकारे भी कर सकते हैं मुझवला योजना से साड़े चार करोर गरीब मातों बेहनों को आए दुमा मुक्त जिंद्गी और बहतर स्वाथ का काम यह विस्वाथ जगाने का काम हमारी सरकार ने किया कि देशवाथियों को आस्वस्त्र करना चाहता हूं कि यह समझोता दो देशों के बीच हुआ है यह कोई व्यापवारी प्राटियों के साथ नहीं हुआ है दो जिम्मेवार सरकारों के बीच में हुआ है और पूरी पार दर्सिता के साथ हुआ है और मेरी पार्था अभी है कि रास्तिय सुरक्षा के मुद्धे पर इतने संवेजन से मुद्धे पर यह बचकाना बयानों से बचा जाए यह मेरा आग्रा है तो विश्वास प्रस्ताव माँ पिये मोदी नी जीत बाद विविद राज के नेताव इशूं कायों आवसां भड़िये भारती जनता पार्टी के तरफ से तो कहा जा रहा था साड़े तीन सो गया उनका टार्गेट है तो पचीस लोगों कहां चलेगे जिनका जिकर कर रहे थे कि यवल तीन सो पचीस लोगों ने दिया है और वो कह रहे थे कि सिर्फ पचास साथ लोग है तो एक सो चब्वीस कहां से आ गए यह पूरा विपक्ष जितने मौजूद थे वो सब एक साथ रहे कि जिन मुद्दों पर मौदी सरकार भाग रही थी सुनने को तैयार रही थी जवाब देने को तैयार नहीं थी उसमें कम से कम अपोजिशन ने उनको घेरा और पार्लिमेंट के अंदर उस पर बहस हुई और पूरे देश ने देखा कि हमने जो मुद्दे उठाए आज भी म हर मुद्दे को उनों ने चुआ है और चार साल में मोदी सरकार ने जो देश के गाव गरीब किसान और नौजमान के लिए काम किया है वो सारी चीजें आज उनोंने सदन के सामने और देश की जंता के सामने रखी है को ङाव कि वह ओन पम्राम समय है पहब कर्म्राच को आपी सर्थ बीए कि नौगाल कोसी तंडंवर्स इमाने चं以। नवस्छ एय। शवाहिसी जिए थे पंधे में व्माने लिवेखा हैATHAN कि असे प्रेमिस्तल अट्र्वाटाइ के लिए नहर टौaskर के लिए पोगोर को कई संसद मा विश्वास प्रस्तावनी चर्चा दर्म्यान गईकाले फुल ड्रामा चुवा मड़े। राहूल गांदी नी आख मार भी और तेमना भाशन मा बुल ना कारण पिये मोदी नुहास्या। अने तेवोने हात मिला भी अने तेमने घड़े लागया राहुलना अभ्यवार बाद पीम मोदिये राहुलने पीट पन ठाबडी हती जो किया समग रगटना बाद राहुल पोता ने जग्या पर परच्जे ने बैठा हाता अने त्यार बाद राहुले पास से बैठेला कॉंग्रेस न सांसद जोती राधी ते सिंध्या ने सांकेधिक इशारो पन करें प्रधान मंत्री जी बाहर में जाते है बाहर जाते हैं मतल अगरोड जाते हैं अपना जो सिक्रेटी कवर है उससे बाहर नहीं निकलते हैं प्रधान मंत्री अपनी आख मेरे आख में नहीं डाल सकते हैं कॉंग्रे सद्यक्ष राउल गांदिये पोतानी जात्ते पप्पो गड़ावी बाजपन निशान सता जड़ावियों के आपनी अंदर वारा माटे गुस्सों चें तवारा माटे हूं पप्पो जूँ आपके अंदर मेरे लिए गुस्सा है आपके लिए मैं पप्पू हूँ आपके लिए मैं अलग-अलग गाली दे सकते हो मगर मेरे अंदर आपके खिलाव इतना सभी गुस्सा इतना सभी क्रोथ इतनी सी भी नफ्रत नहीं है मैं कॉंग्रेस हूँ और ये सब कॉंग्रेस हैं और कंग्रेस ने और इस भावना ने इस देश को बनाया है इस बात को आप कभी मत गूँए राहूल बुता नो भाशन पूर्ण करयाबाद पेम मोदी ने गड़े मड़या हाता अने किलाक महत्वपूर्ण समाशार साथे परत फरियेशे रोकाईशे एक ब्रेक माते अने किलाक म समाशार साथे टूर्ण समाशार साथे वेड़ें गित्वपूर्ण समाशार साथे परत यूए झाल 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 आल झाल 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 झाल